जब हम लोग यहां आने वाले थे तो अपसे हमारे मंद में एक सवाल रगी है जम्मू कश्मीर में जाने के बाद हम लोग किसी इन चलेगी या नहीं कोई लोग बता रहे थे चलो हो गई है कोई बता रहे थे सिर्फ पोश्टर पेट चलती है एक बात तो बोलना चाहूंगा है और दोस्तों में कि अगर लदाक के लिए निकलो लदाक राइट के लिए तो माता रानी के दर्शन इस बीश में करने का प्लान मत बनाओं बोल साचे दर्बार की जै तो गुड आप्टर नोन फ्रेंड सासरा काल नमस्ते वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल बाइकर जसी सर और मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई जसबिर सिंग सलूजा अगर आप में से कोई भाई है जो इस वीडियो को मात्यम से चार पार्ट अप्लोड हो चुके हैं अगर वो नहीं देखें दोस्तों तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है प्ले लिस्ट है जाके पहले वो देखो तो पूरी सीरी अगर प्रॉपर देखेंगे तो आपको ज्यादा मज़ा आएगा पिछले पार्ट में हम लोग पंजाब ज दर्शन का होने वाला है और अगर वहां पर वीडियोग्राफिय अलाव नहीं हुई तो स्वारी मैं आप लोग को दर्शन नहीं करा पाऊंगा विशेश करके किसी भी धार्मी किस्तल के रूल्स में कभी नहीं ब्रेक करता कभी नहीं तोड़ता मैं वैसे ज्यादा तर निय दोस्तों आ गए हैं देवी रेश्टोरेंट में और अभी जब आ रहे थे हम लोग तो रास्ते में मेरे एक दो मुबाइल शौट देखी जब हम लोग यहां आने वाले थे तो अपसे हमारे मंद में सवाल रही है जम्मू कश्मीर में जाने के बाद हम लोग किसी इन चलेग किसी इन चलती है यह एक तम सही जानकर है जो आप तक पहुंच चुकी है इसके अलाबा एक और बताने करी बात है कि अगर आपको पोस्ट्पेट सिम नहीं है तो आपकी लोकल आईडी पर यहां आपको सिम बिल जाएगी सिर्फ तीन सुर रुप हम है जिसका अठाइस दिन का पैकवकिरा भी डदा रहेगा परड़े बंजी भी डादा भी रहेगा और कॉलिंग भी रहेगी तो खुल मिला के टेंशन नहीं है अगर आपको सिम नहीं है तो यहां के तीन सुर पर दो अपनी आईडी दो और सिम करी दो और यहां से जाने के बाद जम्व कुश्मेर से पाहर होने के बाद उससे तोड़के खेकतो फेंचिन कथा है श्राचा ओर जाए खाना आता है खाना काते हैं अध्यास पे निकलते हैं अब यहां से जाना है, एटीम ढूड़ना है, पैसे गतम होगा है, मिलबुस तुल तरह से जबना है, तो एटीम से कुछ कैश निकाल लेगे, क्योंकि यहां पर और आगे के सर्कृट में, एटीम क्या ओनलाइन के बरुसे नहीं रह सकते हैं, अच्छा है, चलिया, सीम के पहले दस्वन कराता हूँ, यह पूरा रास्ता है, जो चल के उपर जाना है, इम्मत देना मा, चैमाता दिक, नाम भी आपका, रोहित भाई, छोड़ने जा रहे हैं, हम लोगों को हमारी मंजिल तक मता मंजिल तक है, ठोड़े सी तूर है, रोहित भाई छोड़ने जा रह उनके साथ ही अटेज है, तो वहां उस बेरियर के उधर होटर वाली गाड़ी हम लोगों को छोड़के चली गई है, और यह है शुरूवाती नजारा, इस पाद्यातरा के शुरूवाती रास्ते का, हलांकि मैया की क्रपा से मैं दूसरी बार आ रहा हूँ, और इस बार भी स चार्ज करते हैं, बान गंगा तक आपको छोड़के आते हैं, बान गंगा एक जगह है इस पाद्यात्रा में, जहां पर पैदल पोचने में 20 मिट लगते हैं, मतलब यह तो आप 20 मिट चल के चले जाएं, यह सौर खर्च करके इन आटो से जा सकते हैं, और आटो की संक्या द जायें तो पिधल, जाय माता दी, जाएं मांता दी पुरोष सामान सहीद यह लाइन हमारी यह बंद है चलो फिर पुरूष सामान सहीद यहां पर यह लाइन लग रही है और वहाँ अंदर मेरे खाल से बैक इजस वगिरा कि चेकिंग होगी बेक्चेक होंगे और शाहिद तलाशी भी होगी थोड़ा सा संदीक दे लाका है ना उसे दाथ से एक किलोमेटर पहले जिस घोड़े के पांच यार लग रहे हैं गेट पार होने के बाद गोड़े के दो हजार मांगे एक बेक्तिन है और उसको थोड़ा सा बोला कि यार देख ले तो वो बोला कि अठारासो देदे ना भाई साब पर हम लोगोने अठारासो भी नहीं देने हैं इसलिए हम लोग चल पड़े हैं बोलके जैंवाता हो जो नदी आपको मैंने दिखा ही मतलब वो छ का नाम है बान गंगा और इस्तान खाय भी बुला जाता है इस जगह को दर्शन करने वाले यहां आते इस्तान करते हो आगे बढ़ते हैं अलागे आजकल माननेता है अपनी जगह रहे गई है और लोगों का जो तरीका है वो अपनी जगह मेरे क्याल सब एक परसेंट लोग अब शायद इस्तान यहां आगर करते होंगे होटल का रूम लेते हैं महां मस्त रगड़ रगड़ के नहाते हैं और फिर आजाते दर्शन करना है एक किलोमेटर की यात्रा कर लिया हमने एक किलोमेटर की और आलात इत्ती शादनार होई हमारी जब 10 साल पहले आया था मुझ अब तेविस की उमर में कितना चलेगा इसां बुड़ा तक जूटे हैं पर इसको ज्यादा जूट नहीं है आपर भाई विक्की अपना अनुमा बताईए यात्रा का विक्की भया वह एकी चीज़ लग रही बागी बेग नहीं टांग रहे जता है यार वह जिद्धी बहु कर दो में टांग के जाओंगा चला देखते हैं आफ्रे में अगर ज्यादा ही चीट करेगा देना पड़ेगा जैसे जैसे ऊपर चड़ते जा रहे हैं वैसे वैसे नजारे और अच्छे होते जा रहे हैं अब यहां पीछे एक मसाज वाली दुकान लेखिए हमने इलेक्टानिक मसाज सेंटर है उससे रेट भी पूछ लिया है वापसी में लगे का हमको वह तो टाइमिंग के साथ से 20 रुपे 30 रुपे 50 रुपे बजट में बजट में चलो आते समय के हैं पता कर दिया है हाई यह देखो कुछी इस टाइप का इटम 20 रुपे 30 रुपे 50 जितनी देर आराम करना चाहेंगे उतनी देर का पैसा आपको लगेगा ठीक है जय माता दी पूरे रास्ते है खाने पिने की दुकानों की भर्मार है कोई पानी केरी करने की जरुवत नहीं है कुछ खाना वाना केरी करने की जरुवत नहीं है और ऐसा भी कुछ नहीं कि कोई बस आप आजाओ चलने की हिम्मत लेकर इनकी जितनी एनर्जी माताजी ने दिये होती तो अभी ताप पोच गया होता है खेर अभी के अपडेट ही है दोस्तों करीब तीन किलोमेटर आज चुके हैं और तीन किलोमेटर बाद अरदो कुमारी आएंगी अरदो कुमारी माताजी का मंदिर आएगा उसके करीब 6 किलोमेटर बाद में माता का दर्वार आएगा पतब 25% रास्ता पार कर चुके हैं जो सीधा रास्ता जिस पर बोड़े चल रहे हैं उसके अलाबा ये सीडियों वाला रास्ता भी है प्रोड़े मुश्किल हैं पर ये शॉट पड़ता है हमार साथ टिककट ये रोड़ी सी की हम शॉटकट ले नहीं बात हैं इस भाई के कारण पर बहुत बढ़ा विल्पावर चाहिए भाई इस हेल्ट के साथ दर्शन की इच्छा रखने के लिए और भाई दब दब नहीं रहा है घोड़े पे नहीं बेठूँगा बालकी में नहीं जाओंगा चल के जाओंगा चलो विक्की भाई ने फाइनली अर्दुकुमारी माताजी तक के लिए घोड़ा वुक कर लिया है आट सो यह हजार रुपे ने बात हुद है जार बोल रहे हैं अब यह दो पता लगेगा देते समय की क्या सब्सक्ट बढ़े हैं अर्दुकुमारी से बैटरी वाली गाड़िया भावन के लिए माता जी के लिए है और फोए जिसका किरया ah 225 रुपे पर वो मिलती य नहीं मिलती इसका कुछ कान्फरमेशन नहीं है जोकि extinction होती है और milli मिला कि कुछ कह नहीं सकते हैं मिलेगी यह नहीं मिलेगी जानते हूँ चला है जोर्द बोलो जैवाता दी द्रशन कर्या नहीं जाता है कि तुम लोग दर्शन कर आ हो मैं वापस जाता हूँ MR आ शंजाए कि देख भाई जाना मुद्द injh है दर्शन करना मुद्द injh जीन नहीं करते है तो अट्व कुमारी माताजी के मंदीर तक के लिए घुड़ा कर ली आ है उसके लिए तो दोस्तो अर्द कुमारी माताजी के मंदिर के बाहर पहुंच गया हूं मैं और विक्के भी यही कही है पर मिल नहीं रहा है अब दोनों के पास मोबाइल है जो चालू है जो इलेक्ट्रिक विकल चलता है उसकी टिकेट को पता करता है और उसके बाद मैं कोशिश करेंगे कि उस विकल से ही जाएं क्योंकि अभी वे माता जी बहुत दूर है चलते हैं तो इससे पहले आपने जिस घोड़े बेठा वह देखा था हमारे भाई को वो उसे अर्दकुमारी माता जी तक छोड़के चला गया अब वहां से जो बैटरी वाली गाड़ी है वो मिली नहीं तो एक नया घोड़ा करा यह हाती मता तक ले जा रहा है शायद मैं उ जो दूरी बची है माता जी की वावन की वो होगी कुछ पांच किलोमेटर साड़े चार पांच जिसमें से दोड़ाई किलोमेटर यह लेके जाएगा भाई को और हम लोग चल रहे हैं थोड़ा सा विक्की भाई करान लेट हो गया है अदरवाइस अभी तक हम लोग मातरानी के दर्शन कर चुके होते हैं 2000 यह लेटर मैं बैठा हूँ यहां पर क्यों कारान बता को वहां पर है सारे लॉकर मतलब यह लॉकर का काउंटर है जहां से आपको लॉकर मिलेगा और यह सारे लॉकर रखे हो है यहां दर्शन का एक रूल है पर्स, मुवाइल, कैमरा, कुछ माता जी के दर्शन करने नहीं जा सकते हैं बैल तो यहां पर लॉकर है वो आप लीचिए और अपना सामान उसमें रखे है वापस आईए सामान निका लिए और लॉकर की चाबी महां जमा कर दीज़ए और लॉकर बहुत कम है कम से कम सो लोगों के लाइन लगे हुई है लॉ खुल मिला कर ये ताह कि आपने में दर्शन कर रहे हैं। में दर्शन कर आएज किका हुँगा फिर वहरावा-दर्शन के लिए जाएंगे अगर बहुत कि अगर तो बहुत कर दर्शन करा किका MARK माता रानी के दर्शन इस बीचjang के करने का प्लान मत बनाओ। अभी ये 15-16 किलोमेटर हम लोग पैदल चल कर आए हैं अभी दो किलोमेटर और जाएंगे फिर ये 17-18 किलोमेटर नीचे उतरेंगे मुझे नहीं पता सुबह हम लोगों का क्या हाल होगा इसकाल हम लोग बाइक चलाने की कंडिशन में होंगे नहीं होंगे किया शायद एक दिन रेश्ट लेना पड़ेगा मुझे कुछ भी नहीं बता पर फिर भी मैं यह नहीं बोल रहा हूं यहां कोई गलती करी किसमत वाले हैं हम जो हमको महिया ने बुलाया और हम दर्शन करने आये हैं तो लख लख शुक्राना है इस माता रानी का जिसने मोका दिया है एक आत दिन अगर भी गड़ता है तो चलता है पर मान लीजिए कि आपके साथ कोई ऐसा राइडर है कोई ऐसा टीम मेंबर है जो इतना इस्ट्रेस नहीं सेहल सकता हूं और उसकी तब तो खड़ाब हो जाती तो बहुत दिक्कत हो जाएगी है अब जा रहा हूं को आएंगे फिर मैं जाओंगा दर्शन के लिए केमरा वागिर आलाओ है नहीं इसके बाद जाओंगा वहलों दर्शन के लिए अगर वहां पर आड़ा हुआ तो के नहीं तो जय माता दी जो भी होगा आपको वीडियो में बता दूंआ मैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं थोड़े दिर में तो दोस्तों अभी जो देखा आपने की भाई लोग लाइन में लगे थे और गए वो लोग वापस आए ग्यारा बज़े रात को बहुत ज्यादा भीड़ोने के करण उसके बाद में फिर मैं और एक और भाई साब यहां के लिए आए हुए थे हम दोनों गए और अभी बार बचके 10 मिट तो आप जा रहा है यहां से लीचे रूम पर देखें कितनी देर में पहुंचते हैं गंटा दो गंटा जो भी रूम पर पहुंचते हैं फिर आप से बात भी तो ठीक नहीं तो सुबह बात होगी वीडियो को सुबह एंड करेंगे तो इसी बात करेंगे आज की हमारे दर्शन वाली इस यात्रा के बारे में और फिर वीडियो को एंड करेंगे शायद रूम पर पहुंचकर यहां शायद सुबह आपको तो पता जल जाएगा एक सेकेंड और वह एक सेकेंड यह रहा तो दोस्तों सुबह साड़े तीन चार बजे हम लोग पहुंचे रू जाएगा जाते खेर जो भी साड़े तीन चार बजे हम लोग रूम पर आ गए और आते ही तुरंत सो गए आज हमारा शिर्नगर जाने का प्लान है तो कल रात को यह सोचा कि यह अब सुबह उठेंगे और सोचेंगे कि जाना है या रेष्ट करना है पर मैं उठा आभी 11 बज किलो मिटर है रास्ता थोड़ा अच्छा पूरा भी मिला तो हाइडली साथ गंटे में हम लोग पहुंच जाएंगे साथ आठ गंटे में बागी वाई गुरु माली के देखो नजारे लेते हुए फोटो यह खिशते हुए वीडियो बनाते हुए कितनी देनों पोश्चते ह खेर यह जो हमारा पार्ट था लदाक सीरीज का यह वाला पार्ट जिसमें माता जी के दर्शन करने हम लोग उपर गए थे यहीं पर खत्म होने जा रहा है इसके पहले के पार्ट यदि आपने नहीं देखे हो तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप वो देख ले अगला पार्ट देखने की थोड़ी सी भी इच्छागर कर रही हो थोड़ी मैनत भाई के से लग रही हो जहां यह यार भाई के वीडियो देखना चाहिए तो चैनल सबस्क्राइब करके उस चोट इसे बेल आइकून को दबा लें जिससे कि आपको मेरे वीडियो सब्लूड होते ही notification दिल तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, गुडबाय सास्त्रियाकाल, नमस्कार रवराखा.